हाई अब्रीवन तो कैसे आप सभी आई होप आप सभी स्ट्रोइंट की वोंगे तो मैं आपका फेट से सब्सक्राइब करता हूं आपके ने परिवार कॉलेज अपडेट में तो देखिए आज मैं आपको अपडेट दूँगा सोल ए एक्जाम की यह मतलब जिस इसी जिस भी सब्जेक्ट में आपकी यार आ रखी है तो सारा कुछ आज मैं बताऊंगा तो वीडियो स्टाट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और हमाँ चैनल भी ज़रूर जॉइन कर ले लिंक मैं डिस्किप्शन बॉक्स माँ को दे चुगा हूं तो फाइनली आप सभी को मैं कॉंग्रेचुलेशन देना चाहूंगा कि आपका फाइनली फो इस वाले सेसन में नहीं दिये उन जब आप सब्सक्राइब कर दिया तो और काफी ऐसे भी स्टूडेंट है जिनकी बैक आरकी है थर्ड और फिफ्फ सेमेस्टर का जो भी रिजल्ट आया था उन सभी के एक्जाम फॉर्म या मैं काऊं कि उन सभी के इक्जाम कब तक होंगे तो देखिए पहली चीज में आप से बताना चाहता हूं थर्ड और फिफ्फ सेमेस्टर के जितने भी ऐसे स्टूडेंट जिनकी यारा रखीती है जिनोंने ये एक्जाम इस वाले सैसन में नहीं दिये उन सभी के जो एक्जाम से वो दे दिसंबर से लेके जनवरी के बीच म होती है इसके अलाबा मैं बात कहूं कि यार का जो एक्जाम होता है वह आपका दिसंबर से जनवरी के बीच में होगा जिसके लिए आपको सैटमबर से अक्टूबर के बीच में फॉर्म आपके डैस्वोड पर जारी किया जाएगा यार सब्जेक्ट अब मैं बता दूँग का जो भी एक्टिविटीस है फिलाल एक्जाम की फीज मैंने बता दी 400 से 500 पर सब्जेक्ट रहेगी ज्यादा नहीं होगी डेट्स डिसंबर से जनवरी के बीच में एक्जाम सोंगे आपके और फॉर्म आपका सैटमबर से अक्टूबर के बीच में फॉर्म जारी किया कर दोなた कि उलिवन से अक्टूब और भी जार के जारी के जाएग होगी तादा बीचह फ्यूदीट